अरे क्या कहेंगे लोग यही बात सोचकर बहुत से बच्चों का जो टैलेंट होता है वो छिपा का छिपा ही रह जाता है क्योंकि वो डरते रहते हैं हर एक परसन की युनीक परसनेलिटी होती है युनीक ठिंकिंग होती है अगर आप ऐसा सोचते रहे तो आप कभी भी अपने टैलेंट को पहचान नहीं पाऊगे इसलिए लोगों का सोचना शोड़ कर अपने टैलेंट को बनने दे exercise 6.3 जो है वो बिलकुल डिट्टो कॉपी 6.2 है एक बात जस्ट इसकी कुछ अडवांस है उससे पहले तो जो कुछ किया है वो करना ही है जो अडवांस होगी फिर देखेंगे जो given inequalities दे रखी है उनको पहले let करके हम पीछे जैसा x is equal to 3 और y is equal to 2 लिख देते हैं x is equal to 3 मचलब x की value 3 के equal है तो ये वाले हुई फिर line हा ना ये देखो ये line हुई फिर ठीक है ये line है उसके बाद फिर और क्या है y is equal to 2 पॉस्टिव की है y की value 2 है पॉस्टिव ये हुई ठीक है ये देखो ये हुई ऐसा हुआ कुछ ये हुआ तो पीछे वाले सम में आप क्या करते थे true area निकाल कर उसको shade करते थे अब इसमें क्या करना है अब इसका area देखो x क्या है greater than 3 है तो मतलब इदर वाला area हुआ ठीक है ये वाला area हुआ x का ठीक है y क्या है greater than 2 है इदर वाला area हुआ ये वाला area हुआ ठीक है अब इसमें advance काम सिर्फ यही है कि जब इसमें जो common area होगा दोनों का, इन दोनों का common area कौन सा है, ये देखो, ये वाला area common है, ये line जो है, वो x की थी, ये line x की थी, और ये line y की थी, ठीक है, तो common area कौन सा है, ये वाला है, common area इसका ये वाला है, तो आपको क्या करना है, इसको shade करना है, दूसरों को shade नहीं करना आप लुगोंने, इसको आपने क्या करना है और जो दूसरे हैं उनको शेड आपने नहीं करना मतलब यह जो है न यह वाले इनको आपने शेड नहीं करना सिर्फ वही शेड करना है जो आप इसका common area होगा जो पीछे वाले sum थे उन्हों में हमने क्या किया था exercise 6.2 में आपको एक ही linear inequality की equation दी रखी थी जो आपकी 6.3 है उसमें आपको यह देखो 2 है 2 से जादा है 3 है 4 है 5 है मतलब जादा है एक नहीं है अब 2 की बात हो जाती है जाओ उससे जादा की बात होगी तो आप इनका सभी का क्या करना है आपने common area निकाल कर उसको क्या करना है sheet करना है और कोई भी बात advanced जो इसमें नह मतलब x is equal to 1, y is equal to 2 पहले इनको लिहो x की value क्या है greater than or equal to 1 मतलब इदर वाली यह line ऐसे x वाली चीक है यह कुछ ऐसी line होई तो यह क्या है greater than or equal to है मतलब यह इदर वाला जो area है यह किसका है x का है ये वाला जो एरिया है ये वाला जो एरिया है आपका वो किसका है एक्स का है चीक है य की बात करते हैं y greater than 2 है मतलब ये line y की हुई चीक है तो ये उपर वाला कौन सा एरिया हुआ y का हुआ अब इन दोनों का तो common पता चल रहा है कि ये इसके बाद-बाद वाला और इदर-इदर वाला common एरिया ये वाला हाना पर अब थार्ड की बात भी करनी है इसको जैसे 6.2 में solo किये वैसे करने तो जब आप x की value 0 ले गोगे तो y आपका 6 आएगा जब आप x की value 4 लेंगे तो y आपका 0 आएगा इनको आप graph पे float कीजिए ये जो point आए चलो ये point को graph पे float करते हैं x 0 y 6 मतलब यहाँ पर y 6 है x 0 यहाँ पर तो यह होगा 0 और 6 x 4 यह वाला और y 0 मतलब यह यहीं पे है यहीं पे हैं तो यह क्या हुआ x यहाँ पर 4 है y क्या 0 है इस line को ऐसे इससे pass कराए यह ऐसे हुआ यह ऐसे हो गए ठीक है यह लाइन इससे पास होगी नै ऐसे करके अब चेक कीजिए इन में से common area कौन सा है इन में से common area कौन सा है यह देखो थोड़ा सा ध्यान लगाओ मतलब बहुत अच्छे से आपको ध्यान में रखना है यह area आपका y का था यह उपर वाला ना यह वाला area आ आपका x का है अब common area देखो यह देखो common area द्यान से देखो द्यान से यह वाला नहीं आ रहा यह वाला यह जो ट्रेंगल बन रही है ठीक है यह देखो common area यह common area ना द्यान से देखो कि x का x की value भी इसमें include हो रही है x बड़ा एक्स बड़ा रहा ना इस line से बड़ा मतलब इदरी दर वाला तो यह देखो इदरी दर वाला है सब कुछ और y क्या है 2 से बड़ा तो यह y का area था ना उपर वाला तो यह देखो यह उपर y की तरफ ही बढ़ रहा है ना और अगर हम इस line की बात करें जो इस से pass हुई ऐसे करके तो अब common area देखो कौन सा चल रहा है तो यहां तक common area नहीं चल रहा है तो इसको आपने क्या करना है shade करना है जो बाकी है सभी आपके उनको आपने क्या करना है बाद में delete कर देना है बाद में आपको क्या करना है delete कर देना है क् यह हमारा इसका result है. इस exercise के जितने भी sum है, वो concentration के ऊपर depend है, कि कितना का concert करके आप sum को करेगे. Let कर लीजिए इन equation को पहले equal की तरफ, जैसे के पहले करते हैं, 3x plus 4y is equal to 12. पहले इसकी बात कर रहे हैं, जब इसमें हम x की value को 0 fill करते हैं, y 6 आएगा, जब आप इसमें x की value को 3 fill करोगे, y आपका 0 आएगा, ठीक है, पहले की बात हुई है, जब आप इसमें, ठीक है, इसका ऐसे अलग बनेगा, उपर मैं बनाने भूल गया, यह x होगा, यह y होगा, जब आप इसमें x की value 0 fill करोगे, y आपका 3 आएगा, तो जब आप इसमें x की value 4 fill करोगे, y आपका 0 आपका 0 आपके देखेना, class 10th की बात है, यह तो, y को गर आप पे float करते हैं, पहले इसके करते हैं, x 0, y 6, यहाँ पे 6 है, ठीक है, यह point होगे, x 0 है, y 6 है, x 3, y 0, यह है, ठीक है, यहाँ पर x की value 3 है, y के 0, इस line को इससे pass कराओ, ऐसे करके, ठीक है, यह मतलब इससे pass हो रही, ऐसा समझे लो, ठीक है, यह ऐसा है, scale नहीं लख पा रहे है, इस slide के उपर, ठीक है, यह x p pen होता है, student, जिसकी सहायता से, मैं इसको बनाता हूँ, वीडियो को, ठीक है, उसके बाद दूसरे का देखते हैं, यहाँ पर यह देखो, x 0, y 3, x 0, y 3, यह हुआ, यह point हुआ, यहाँ पर x 0 है, y के 3 है, फिर x 4 है, यह 4 है, y 0, मतलब यह point है, x 4 है, y के 0, इससे इसको कह कराओ, पहल, अब इसको क्या है, पास कराओ, इससे, तो यह ऐसे करके, यह पास हो गया, चौल, अब यह जो line है, आपकी, यह वाली पहली, यह इस equation की थी न, इसको लिखो, 2x प्लस y, greater than, equal to 6, और यह वाली जो line है, आपकी, वो किसकी है, इसकी थी, इसको लिखो, 3x प्लस 4y, less than 12, equal नहीं है, एक बार मुझे चेक करने, तो equal तो नहीं है, चेक करने दो पहले, equal भी है, तो यहाँ पर equal का symbol भी है, चलो, अब हम true area चेक करते हैं, इसमें आप पहले 00 फिल करो, जब आप 00 फिल कर दे होंगे, इसमें, तो आपका क्या हैगा, 0 plus 0, greater than, और equal to 6, 0 greater than 6 के equal है ही नहीं है, क्या हुआ, false हुआ, false हुआ, 00 area कौन सा है, यह वाल है, इदर वाल है ना, 00 area, तो मतलब यह वाला area इसका क्या है, false है, तो true area फिर कौन सा हुआ, यह वाला हुआ इसका, चीक है, इसका area यह वाला क्या हुआ, true हुआ, जैसे पहले 6.2 में किया है, ठीक है, अब इसमें 00 fill करो, इसमें 00 fill किया तो यह, 0 plus 0 less than 12, तो देखो, 0 less than 12 है, मतलब true बात है, इसका true area कौन सा हुआ, यह वाला हुआ, इसका यह area true हुआ, अब द्यान से देखो, इन में से common area कौन सा है, अब common area देखो, यह देखो, यह निं common चल रहा, यह वाला area common है ना, यह देखो, क्योंकि जो इदर वाला है, उसका true area कौन सा है, ये वल है ये वल है ये ऐसे है तो ये जो वलाईन है इस का ट्रिवेरिय कौन सा ये वल है ये वल है तो ये देखो common area जो इसके बीचो बीच वाला इन किलूड हो रहा है ये वला ये वला इसका common area है तो बाकी सभी को आपने बाद में क्या करना है रब कर देना ठीक है थोड़ा सा रब कर दीजिए करिए बाकी से भी को आपने क्या कर देना रब कर देना तो common area आप अब चेक कर सकते हो कि red-red वाला common area है four sum में जो दे रखी हैं पहले उनको आपने equal में लेट कर लेने हैं जैसे पहले काम करते हैं उसके बाद आपने point लगाने ग्राफ पर flood करने के लिए तो जब आप इसमें x को 0 लेगो तो y आपका 4 आएगा second time जब आप x को 4 लेंगे और y आपका 0 आएगा आप अपने copy पर कर करके देखना तो इसके जो point आए हैं पहले वो ग्राफ पर flood करी लेते हैं इसके x 0 y 4 मतलब यह वाला x 0 y 4 फिर x 4 y 0 यह वाला ठीक है x 4 है y कह 0 है होगी है ना ऐसे करके चलो यह बात होगी अब इसके कर लेते हैं जब आप इसमें x की value 0 फिल करोगे तो y भी आपका 0 यह आने वाला है उसके बाद जब आप x की value 1 फिल करोगे तो y आपका 0 आएगा इस equation में अब इसको भी point को ग्राफे बना देते हैं तो देखो x 0 y 0 यह है x 0 y 0 फिर उसके बाद x 1 x 1 y 2 मतलब यह वाला ठीक है यह पर ना ठीक है तो यहाँ पर इसको ले देते है x की value क्या है 1 है y की value है क्या 2 true area चेक करना है दोनों का पहले इसका कर लेते हैं पहले इसका true area चेक करते हैं x plus y greater than equal to 4 इसका true value करने के लिए 0 0 फिल कर लेते हैं इसमें 0 plus 0 greater than equal to 4 तो 0 greater than 4 no false है false है तो मतलब इसका true area कौन सा है यह दिरवाला है दिरवाला इसका क्या है true area है चलो इसका दो गया अब इसका चेक करते हैं इस line का यह line कौन सी है हमारी 2x minus y less than 0 अब इसमें 0 0 निए fill कर सकते है student 0 0 आप fill नहीं कर सकते है क्यों क्यों मैंने आपको बताया था ना कि जब line हमारी 0 0 से pass हो जाएगी तो हम फिर 0 0 fill नहीं कर सकते हैं यहां पर एक बात और दयां दें यहां पर हमारा जो symbol है वो equal के साथ नहीं है तो line क्या होगी फिर dotted होगी line ह तो यहां पर यह जो लाइन है वो क्या है कि डॉट्टर होगी क्योंकि इकल के साथ नहीं है ठीक है जिनने बच्चों को पता चल गया था मतलब मिस्टेक जिन्होंने निकाल ली थी तो उनके ओंग्रेचुलेशन है कि उनका माइंड जो है वो पूरी तरह एक्टिव रहता है देखने के लिए अगर जोने को नहीं पता लगा वो थोड़ा से एक्टिव रहें तो अब इसमें 0-0 तो फिल करनी सकते हैं कोई भी और लेलो तो यह मैं 1-1 लेलेता हूं इद्रवाला लेलेता हूं 1-1 ठीक है चेक कर लेते हैं इसमें 1-1 फिल करके तो 2-1 इसमें 1-1 फिल क क्योंकि हमें मालुम है कि यह जो हमारा हुता है 1 है वो 0 से शोटा नहीं है बड़ है तो प्वाइट हमाने इदर का लिया था तो फिर ट्रू एरिया कौन सा हुआ इसका यह वहला एरिया इसका क्या हुआ ट्रू वहला पूरा एरिया इसका क्या है True है अब इनका Common एरिया दे इसका true area ये वला था और इसका true वला एरिया ये वला है तो common देखो फिर क्या आ रहा है ये वला इससा common आ रहा है तो बाकी सबको आपने अगर चाहो तो रब कर भी सकते हो नहीं भी करोगे तो कोई बात नहीं होने वाले ठीक है तो आप ऐसे करके ये सम करने हमने बाते वहीं हैं बस practice यह है जितनी कर लोगे उतनी कम है क्योंकि math का फंडा ही कुछ ऐसा है आगे चलके आपको और बहुत कुछ सीखना है equal का symbol डालने के बाद value fill करनी है तो जब आप x की value 0 fill करोगे y आपका minus 1 आएगा x की value जब आप 1 over 2 लेंगे तो value आपकी 0 आएगी आप कोई भी और ले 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 ना मैं तो आप अपनी मर्जी से ले रहा हूँ ठीक है आप कुछ और भी ले सकते हो अगर आपको यह fraction में नहीं चाहिए तो इसको graph पे float करते हैं x की value जब 0 है यह हमारा graph है यह थोड़ा से दिर कर लेते हैं x की value जब हमारी 0 है तो y हमारे पास minus का 1 है यह है x 0 y minus का 1 ठीक है उसके बाद जब x की value 1 over 2 है मतलब यह ऐसा 1 का half ऐसा 0.5 ठीक है तो y की value का है 0 है मतलब यह हुआ तो यह हमारे पास क्या हुआ 1 over 2 and 0 यह वाला point हुआ हमारा इसका 1 over 1.2 का यह मतलब है उसके बाद जब आप इसमें x की value दूसरी equation में x की value जब आप इसमें 0 फिल करोगे तो y आपका 1 over 2 आएगा जब आप इसमें x की value को minus 1 लेंगे y की value 0 आएगी तो गर आप पे लगा देते हैं x 0 y minus 1 x 0 y minus 1 x 0 y half 1 का half x 0 1 का half यह वहला हुआ यह हुआ यह हुआ 0.5 यह ही है तो यह फिर हमारा x 0 y का 1 over half यह हुआ point इसका दूसरे का क्या है x minus 1 x minus 1 y की value 0 यह ही है ठीक है पास पास की होगे अब तो minus 1 and 0 चलो अब lines जो है वो हमारी dotted होगी क्योंकि दोनों का जो है वो equal के साथ नहीं है तो पहले का अगर आफ lot कर लेते हैं जो हमारी पहली line है उसका अगर आफ कुछ इस type का रहा है यह dotted line है मैं आपको बता देना चाता हूँ ठीक है यह line क्या है dotted है यह आप mind में रख लेना मैंने straight लगाई है तो जो इसकी line है वो कह है यह वाली है इसकी line जो ऐसा है यह इसकी line कुछ पास हो रही है ठीक है निवससे यह दोनों line dotted है यह बाद आपको यह माई ने रखनी है यह दोनों line क्या है dotted है चलो अब हमने common area निकालने के लिए यह पहले कलो 00 fill कलो पहले true area चेक करो इसमें हमने जब 00 fill किया तो यह गर 0-0 greater than 1 false है 0 कभी भी 1 से बढ़ा नहीं हो सकता तो false है काम तो line हमारी यह है 2x-y greater than 1 00 आपने इदर का fill किया है तो इसका true area कौन सा है यह वाला चलो इसका यह वाला area क्या है true है अब इसमें आपने 00 fill करना है इस line की equation कौन सी है यह वाली ठीक है यह वाली है x-2y less than minus 1 इसमें आपने 00 fill किया 0-0 less than minus 1 0 less than minus 1 यह भी false है false है नहीं यह भी तोकि 0-1 से बढ़ा आता है तो 0 बना यह वाला था तो इसका यह false area इदर का है तो true area कौन सा है इसका यह वाला है यह वाला area इसका क्या है true है अब ध्यान से देखिए इसका common area कौन सा है यह देखो common area यह नहीं आ रहा यह आ रहा है ना common area यह आ रहा है क्योंकि यह देखो इसका true area यह वाला था इदर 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 वाला और इसका ट्रिव एरिया इदर इदर वाला था तो common क्या हुआ पर ये वाला हुआ इसके बीचो बीच वाला तो इसको आपने sheet करना है दूसको आपने क्या करना है delete कर देना है ताँ जो examiner को अच्छे से understanding हो जाए और हाँ आपको अगर कहीं पर कोई भी problem आती है और वाहाँ पर अपनी problem पूस सकते हो